गाना बजरा है और हर्मन अपनी माँ के लिए बहुत ज्यादा इमोशनल है सब जानते हैं मगर उसकी माँ ने जो हरक्तें की है वो हर्मन के सामने जाहिर हो जाती है और जिसकी वजह से वो खफा भी अपनी मदर से तो जब मां का गाना सुनता है तो वो उसे उसकी याद आती है वो emotional हो जाता है उसे वो याद के साथ वो जो उसकी माँ ने उसके साथ किया वो सब भी याद आता है तो वो परेशान हो जाता है जिसकी वज़े से उसे लगता है कि अगर मैं ये गाना बंद कर दूँगा शायद इन जादों से मुक्ति पालूँगा वो ऐसा हो गया था कि वो जो हमारी दो महान किनर हैं करीना रवीना वो पैसा लेके भाग रही होती है और बीच में एक तीसरा बंदा भी होता है जिसका हिस्सा होता है मगर उसको वो हिस्से का डर पड़ जाता है हमारी एक गुरू मात है जो बिक चुकी थी तो उसको लगता है कि ये दोनों भाग रही है तो मेरा हिस्सा कहां जाएगा वो फिर उसी चक्कर में गुरु मा का परदा फाश हो जाता है मेरा ख्याल उनका अब हक बनता है कि उनको अब उनकी जिन्दगी जीने दी जाए इसलिए उनके आगे अब कोई शर्त नहीं होगी कुछ नहीं होगा कोई रुकावट नहीं होगी वो जैसे चाहिए अपनी जिन्दगी जी सकते हैं